एक गरी परिवार जहाँ घर चलाना मुश्किल हो रहा था, वहाँ खिलाडी बनने का सपना देखना बेहद मुश्किल था लेकिन डिफिकल चालेंजेस के बीच अपने लिए रास्ता बनाना और फिर कामियाबी के शिखर तक पहुँचना आसान नहीं होता है लेकिन इसे सच कर दिखाया है, हर्याना के एक छोटे से गाउं से निकल कर दुनिया की बेहतरीन होकी खिलाडियों में से एक और भारत की कप्तान रानी राम पाल ने जानी कैप्टन आफ इंडिया एक बहुत बड़ा ओनर है, लेकिन वह ओनर से पहले कहां से शुरुवात हुई, कैसे हुई, उसके बारे में मैं ज़रूर जानना चाहूंगी, आप होकी में कैसे आए? जैसे मैं जिस सीटी से बिलॉंग करती हूं हरयाना में शाबद मारकंडा से वो आज तक वोमें होकी के लिए बहुत एक जानी मानी सीटी मारे जाते हैं, नरसरी मारे जाते हैं, जहां से आइधिंक अबव 70 प्लेयर्स जो इंडिया को अभी तक रिपर्जेंट कर चुके हैं यहांपर कोई प्लेयर्स के बारे में सुनते थे कि उनको जोब मिलती है या इंडिया के लिए खेलते हैं, उस टाइम पैर यह तो नहीं पर्दा था कि इन टीम क्या होती है या उसकी क्या आभिती है, लेकि यह था कि एक जॉब मिलेगी होकी खेलने से या फिर स्कूल के बा कितने उमर के तह जो आपने खेलना शुरू किया या अपने आपको पहली बार ग्राउंड के तरफ ले गए जब मैंने पहली बार मैं ग्राउंड में गई लेकिन उस टाइम पर फीजिकली में बहुत ज्यादा वेग थी कि मेरे जो कोच हैं सरदार बल्देव सर उन्हें ने ल स्व तरसेंर में लोगिर शाजय नहीं नहीं मानना तो उसक brutto के वाद में बढ़ गया तयो एक साल के बार मैं जょमें seven years की तो तो उनके पास गई तब यो नए मेरा कू बहुत बाद बुला कि यहां पhr dustickness है कि यहां प्लेइर्स को बहुत जादा punishment मिलती अगर वह तो डिसिप्लिन में नहीं रहते हैं या पंक्चुलिटी से टाइम पे नहीं आते हैं यहां बहुत मार पढ़ती है तो मेरन को बोला कि मेरको सब कुछ मंजूर है लेकिन मुझे खेलना है बस पर खेलना इसलिए था क्योंकि घर से बाहर निकलना था यह खेलने का शॉक था इस ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी या कुछ लेकिन यह था कि एक शॉंक था कि खेलना है हमें और दूसरे ऐसे था कि शायद मलब जैसे प्लेयरों के नाम सुनते थे तो हमें लगता था कि शायद हम भी कभी इनके जैसे बन जाएं अगर हम होकी खेलेंगे तो कॉन से प्लेयर बनना है और बिकोज जैसे सुरिंदर को दी थे वो मलब टोटली मेरे जैसी बैक्राउंड से थे बिल्कुली उनको भी बल्देवसर ऐसी रोड से लेके पकड़के की होकी खेलोगे क्या तो उन्होंने बोला कि मुझे पता नहीं होकी क्या होती है लेकिन आप बोर रहे तो लेते हैं तो उसके बाद वो मलब इंडिया को उन्होंने कैप्टनशिप की उसके बाद डीस्वी बने और काफी साल दस-12 साल इंडिया के लिए क्लास होकी खेले सो मुझे असे लगता था गर वो कर सकते हैं तो शायद हम भी कर सकते हैं अगर हम हैनत करेंगे तो उनकी जैस जैसे वो उन्होंने कभी कोई लाइन कह दी तो वो पत्तर के लकीर की तरह मानी जाती थी इतना इतना फॉल्विंग कैसे हुआ उनका आई थिंक वहां से जितने भी प्लेर अभी वोमें सोकी से आई हैं वो उनका बहुत बड़ा रोल है और लाइक इतने छोटी सी सीटी से सारे प्लेर साने माले इतनी छोटी बात नहीं है बहुत उसके लिए बहुत जादा उन्होंने काम किया है वहां पर अपनी फैमिली उन्होंने 20-25 साल अपनी फैमिली को छोड़ के रखा जो पंजाब में रहती है उनकी फैमिली और स्पेशली उनका एक यह था कि लड़कों आके काम किया उनके सबसे अच्छी बात है कि उनको इसलिए उनकी कोई चीज भी थी जो इसलिए फोलो की जाते थी क्योंकि वह खुद पहले उस चीज के लिए उस चीज पर स्टिक रहते थे कि अगर उन्होंने जैसे बोला कि अगर मतलब डिसीप्लिन चाहिए या टाइम सबसे पहले आपको डिसीप्लिन में रहना बहुत जुरूरी है एक बर आपको भी उन्होंने कहा था कि आप लेट आये तो फाइन है आपके लिए और उन्होंने अपनी जेब से पैसे निकल के दे दिये थे बहुत मैंने तब शुरू कीती होकी एक-दो साल ही हुआ था तो मुझे पता तो था कि वह इतने स्टिक नहीं मतलब लेकिन हमारी फैमिली कंडिशन इतनी बैड थी उस टाइम पर कि हमारे घर में कोई जैसे क्लोक नहीं होती थी कि जिससे मेरी मम्मी मेरे को सुबह उठा सके चार बजे की ग्राउंड जाने के लिए मेरे मम्मी मतलब यूस्टू थे कि सम्टाइम्स वो आसमान को देखके आइडिया लगाते थे कि सुबह उसका टाइम हो गया उसको उठाना है लेट हो जाएगी नहीं तो मार पड़ेगी सो मेरे से ज्यादा टेंशन उनको रहती थी कि उसको मार पड़ेगी मैंनों ने दो तिन घंटे मुझे फ्रेंटर लगाने के लिए बोला कि और इतनी थंड में मतलब उस ताइम बहुत थंड थी दिसंबर का महीना था मेरे को भी याद है पानी में जैसे टर्फ के आपर पानी होता है तो उन्होंने वेरे को उसके बाद बोला ट्रेनिंगे बाद कि आपको 200 रुपीस फाइन है विगोज आप दो मिनिट ले आयो और आपको शाम को लेके आने हैं 200 रुपीस मेरे लिए 2 लक थे कि मेरे पापा भी 200 रुपीस पूरे दिन में नहीं कमाते थे ऑसके बाद घर जाकर बोला तो मम्मी ने बोला कि 200 रुपीस तो नहीं है लेकिन उन्होंने किसी से मेरे को 100 रुपीस लेके दिये और बोले कि यहीं है और इससे ज़्यादा तो नहीं है मतलब और दे भी नहीं सकते तो शाम को जब अकादमी गई तो मेरी जो कोस्त तो उन्होंने मेरे को यही पूछा कि आपको मैंने फाइन के लिए बोला था आप लेकर आए कि नहीं सो मेरे को तब भी इतना डर लग रहा था कि मौन को कैसे बोलों कि मैं 100 रपीज के आई हूं बोला तो मैंने बोलौब यही थे तो मैं यही लेक आई है यह उनों तो नहीं तो मेरे और प्रणी में नहीं नहीं दोलीग् necesita diet तो तो बुला कि मेरे को तेड चेंहें काGS वारा इंधर किया सो उन् invent कि सब्सक्राइक 17 is FM Comics वापिस से और हंडर्यूपीज अपनी तरफ से वन्हें मेरेको वापिस किये इस ने बहुत कि मेर को कोई तेरे से पैसे नहीं कि तर उसे पैसे लेना लेकिन तरको एक डिसिप्लीन सिकhाना था कि कैसे टाइम पर आया जाता है तब उन्होंने मेरे को मतलई एक चीज बोली थी कि अब या तो मतलई मैं तरको प्लेयर बना के छोड़ूंगा या फिर तू होकी केलना छोड़ देगी तो मेरे को बोले होकी तो नहीं मैं छोड़ने दूँगा लेकिन यह जरूर है कि मैं तरको प्लेयर जरूर गुना के छोड़ूंगा उसके बाद उन्होंने बहुत जादा वैसे तो सब प्लेयर्स के उपर वो सेम कॉंसेंट्रेशन से काम करते थे लेकिन उनको यह था कि ऐसे सबसे बड़ा बिलीव था कि हमेशा जो पूर बैक्राउंड से बच्चे होते हैं उनको लेकर आना क्योंकि आप उनसे जितना भी चाहों हार्ड वर्क करवा सकते हो तो इसलिए वह हमेशा बच्चे जो थे वह गाहों से या ऐसे सी फैमिली से पिक करते थे कि जो ज्यादा म प्लेयर्स ओंगे जो जिन लड़कियों के कारण उनके घर चलते हैं लेकि कहीं के घर में खाना ही बनता था लेकिन वो लड़कियों ने अपनी फैमिली सेटल की उसके वाद जहां उनकी शादी होई वह वह फैमिली चलाते हैं बहुत महनत करी है उन्होंने भी और ए तिंक आईनो ऐसे लोग एक्जिस्ट करते हैं आज की रेट में भी करते हैं बट यू थिंक कि प्लेयर में अपने अंधर में इतनी मोटिवेशन होनी चाहिए अब जो नई जनरेशन आ रही है वो इस चीज को वैल्यो कर पाती है आई थिंक अभी वो चीज थोड़ा काम होगी आपको एटमस्फेर का बहुत फरक पड़ता है कि कुछ प्लेयर्स होते हैं हम भी हमें यसे लगता है कि शायद हम ऐसी अकैडमी में गए कि जहाँ एटमस्फेर ऐसा बनावा था कि सारे इतनी मेनत करते थे और सबको एक्वल देखा जाता था तो सबको ऐसे रहता था कि यह जो मेनत करेगा वही आगे जाएगा अदर्वाइस कोई option नहीं है बहुत जल्दी आपको जुनियर टीम और एक talented यंग्स्टर जो साइट करते हैं सेलेक्टर साइट करते हैं या एडिनिश्टर साइट करते हैं वह आपके साथ बहुत जल्दी वह ताट मेंस आपने बहुत यदि की बीसिखी होकी ? नहीं बिल्कुल हमारे अकेडमी भी ऐसे होता था कि अगर जैसे बैच वाइज होकी कहली जाती लेकिन किसी एक बैच में कोई बहुत आउट संदिंग उता तो हमारे कोच उसको थोड़ा शीनियर बैच में डाल देते ता कि वह उसको सीनियर प्लिय कि एक प्लेइर कोचिज भी बोलते थै कि आप कौन से स्टेट से बिलॉंक खरते थै तो मैं बॉलते थी splits झाल यॉप विल्कुल ली करते थै कि हम प्लेइ़ कही कहीं वह सकते बिल्कुल बिना कि जहां वहर कर जान सकते नियुक्व मेरे रीए वह बहुत जादा था किया कि मिर को नहीं करना लेकिन फिर बी जैसे वो बोले कि आपको करना पड़ेगा.. मैरे को ऐसे त knife कि मीरे पास तो मैई एसची तो मैं काले देंगे कीश्छ गूरूज सद्टनली वो पूरा वेड जो है मेरी बैक के ओपर गिरिया और मेरे को इतनी बैडली बैक इंजरी हुई सो मैं अकैडमी वापिस गई तो बल्देसर को भी बहुत गुसा आया कि उनको लगा कि मैं इतनी ट्रेनिंग करा कि इनको यहां से बेसता हूं और वहां जाके मैं छोटी जीच के कारण यह लोग बाहर हो जाते हैं कि इसके भी बाहर है सो उनको बहुत गुसा ताव स्टीच का लेकिन उनका गुसा मतलब अपने प्लेयर्स के ओपर ही नीकलता है कि उनको यह था कि मतलब और ऊप्लेयर्स कभी इप ने करते हैं यह साल मतलब बिलकुल टोटली होकी से बार रही और वह भी टाइम था कि जब मतलब उस कोच के साथ जो जूनियर टीम में कोच थे कि उन्होंने बल्देव सर को बोला था कि ये लड़की कभी इंडिया नहीं खेल सकती मैं आपको बता रहा हूं कि मतलब जिस प्लेयर्स के लिए मैं इतना काम कर रहा हूं और उसको कोई कैसे ऐसे बोल सकता है सो उन्होंने बोला था कि कोई बात नहीं आपने बोल दिया बट मैं आपको करके दिखाऊंगा वो चीज कि ये लड़की खेलेगी इंडिया के लिए ना तब मैं उस टाइम पर हमारी टीम में आई थिंक 11 इंडियन प्लेयर्स खेल रहे थे जो इंडियन टीम में खेलते थे और मैं उन में सबसे यादा यंग थी कि जिसको कुछ पता ही नहीं था कि इतने अच्छे प्लेयर्स के साथ खेलने को लिए मिल रहा है तो वहाँ पर जो हमारे एमके कोशिक जो फॉर्मर कोश थे वहाँ पर एज असलेक्टर राए हुए थे तो उन्होंने जब मेरे को वहाँ पर देगा तो उन्होंने मेरे को सीनियर कैम के लिए स्लेक्ट किया था वहाँ से और उसके बाद भी मेरे को कोई उमीद नी थी कि मै इंडियन टीम में मतलब आजाओंगी इतनी जल्दी लेकिन उन्होंने इक दिन बुला के कैम में बोला कि कि आप क्या सोसते हो टीम में आने के लिए सुमेरा एक ही अंसर था कि आभी तो बहुत सारे senior players खेलते हैं मतलब मेरा कोई तो तब उन्होंने मेरे को बोला था कि अगर आप कंटीनु अच्छा केलोगे तो मैं आपको टीम में लोगा लेकिन आपको हर दिन परूफ करना पड़ेगा कि आप अच्छे बेर हो फिर उन्होंने को 2008 में मदलब 14 जी एज में तब मेरे को इंडियन टीम के लिए स्लेक्ट कि झाल